हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से आ रही बड़ी सी बड़ी अपडेट्स को इस वीडियो के अंदर में कवर करूंगा। आप लोगों को Tata Power और REC limited के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़ी और सबसे लेटेस्ट अनाउंसमेंट के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है गुजरात इंट्रक्स लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 517372। अभी ये जो वीडियो है मैं मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो जितने भी शेयर्स के आप करंट प्राइस देख रहे हैं ये सब के सब कल के ट्रेडिंग सेशन के क्लोज्ड प्राइस हैं। कल के सेशन में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में 3% से ज्यादा की तेजी देखने को मिली थी, जो कि एक ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से डेफिनेटली एक अच्छा मोमेंटम है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 339 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहां पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 7 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 7 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अगर आप डिविडेंड वैल्यू को कंपनी के शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा कंपनी ने काफी बढ़िया डिविडेंड यहां पे अनाउंस कर दिया है। बाकी इसको देने की एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है, because जैसे कि मैंने आपको बताया एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, तो बाद में जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Seshasayee paper and boards limited. Company का जो NSE code है वो है SESHAPAPER। कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर में हमें इस कंपनी के शेयर में अप्रॉक्सीमेटली 4% की गिरावट देखने को मिली थी, जो कि कल के ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से डेफिनेटली एक काफी बड़ा करेक्शन था, because all over market से काफी बड़े पॉजिटिव ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहे थे। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 334 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहां पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 5 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 5 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। ये डिविडेंड वैल्यू भी हमें काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और इसको देने की भी एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है KSB limited. Company का जो NSE code है वो है KSB। कल के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में अप्रॉक्सीमेटली 1.5% का करेक्शन देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 4609 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है 2:10 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 2 शेयर्स हैं तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because जैसे ही एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Oracle financial services software limited. Company का जो NSE code है वो है OFSS। कल के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में 0.5% का एक छोटा करेक्शन देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 7,450 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 240 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 240 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 7 मई यानी कि 7 मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। कंपनी का जो NSE code है वो है BDL। कल के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में 2% का करेक्शन देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक बड़ा करेक्शन कहा जाता है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 1977 रुपीस का था। अब भारत डायनामिक्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करा था 1:2 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपका जो एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। बेसिकली आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 24 मई यानी कि 24 मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Motilal Oswal financial services limited. Company का जो NSE code है वो है MOTILALOFS। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर के अंदर में हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली, 4% से ज्यादा ही कंपनी का शेयर हमें करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 2489 रुपीस का था। अब यहाँ पे कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है 3:1 के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको 3 शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो 4 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 3 शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा एक्स डेट रिकॉर्ड डेट को लेकर के मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Tata power company limited. Company का जो NSE code है वो है TATAPOWER। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर के अंदर में हमें 2.5% की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 447 रुपीस का था। कहीं ना कहीं Tata Power का शेयर अब भी एक काफी बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड के अंदर में मूव हो रहा है। हालांकि काफी लंबे टाइम से एक साइडवेज मूवमेंट कर रहा था, अब धीरे धीरे करके यहाँ पे ब्रेकआउट का ट्राई कर रहा है। अब अगर कंपनी की एक बड़ी अपडेट को मैं कवर करूं तो बेसिकली यहाँ पे ICICI securities करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने ICICI securities का नाम डेफिनेटली सुना होगा।
इवन शेयर मार्केट पे भी लिस्टेड है, तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया के अंदर में स्पेसिफिकली कितना ज्यादा वेल रिप्यूटेड होगा। अब ICICI securities ने जो है Tata Power के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 485 रुपीस का दिया है। तो लगभग 447 रुपीस से लेकर के 485 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ICICI securities expect करके चल रहा है Tata Power के शेयर के अंदर में। डेफिनेटली टारगेट प्राइस आपको ज्यादा बड़ा देखने को नहीं मिलता, तो आपका एक शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। बट अभी भी अगर कंपनी का शेयर इसी हिसाब से मोमेंटम करता है तो आपको मिड टर्म तक आते आते काफी बढ़िया रिटर्न्स डिलीवर कर सकता है। डेफिनेटली आपको Tata Power के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए। At the end Tata power की एक काफी ज्यादा जानी मानी, वेल रिप्यूटेड और one of the most valuable companies में से एक है। साथ ही साथ में पावर सेक्टर की लीडिंग कंपनी में से एक Tata Power है और 485 रुपीस का टारगेट तो काफी इजीली आपको शॉर्ट टर्म में अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। जरूर से कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है REC limited. Company का जो NSE code है वो है REC Ltd। Rec limited के शेयर के अंदर में कल के ट्रेडिंग सेशन पे हमें 1.5% की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 463 रुपीस का था। अब रेक लिमिटेड ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करके रखी है आज के दिन, यानी कि 30 ऑफ अप्रैल को ट्यूसडे के दिन। एंड आज जो है कंपनी का बोर्ड मीटिंग का पर्पस रहने वाला है Q4 results और डिविडेंड को लेकर के। मैं तो वीडियो मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं, बट हो सकता है ड्यूरिंग मार्केट हमें कंपनी के Q4 results और डिविडेंड आता हुआ देखने को मिल जाए। आपको दोनों चीजों के ऊपर में खास नजर रखनी है। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिला और साथ ही साथ में कंपनी का जो डिविडेंड है वो कंपनी अपने डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके कंपैरिजन में अगर कंपनी एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर देती है तो डेफिनेटली इस कंपनी के शेयर के अंदर में हम लोगों को ड्यूरिंग the market ही काफी बड़ी रैली देखने को मिल सकती है। और अगर अनाउंसमेंट मार्केट क्लोजिंग के बाद आता है तब तो मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर ही दूंगा, but during the market company के शेयर के ऊपर में आप खास नजर बना के रखिएगा एंड अभी से रेक लिमिटेड के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी इनमें से आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.